नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका technicalsarthi यूट्यूब चैनल में। आज के इस video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप अपने pf के प्रोफाइल में अपना photo चेंज कर सकते हैं, यानी अपडेट कर सकते हैं। यदि आपने अभी तक अपना photo pf की प्रोफाइल में अपडेट नहीं किया है तब आपको pf का नॉमिनेशन करने में कठिनाइयाँ आ सकती हैं। pf के प्रोफाइल में photo update करने के लिए हमें सबसे पहले गूगल क्रोम ऐप को ओपन कर लेना है। यहाँ पर हमें सबसे पहले गूगल सर्च बॉक्स में pf login लिख के हमें सर्च कर लेना है। इसके बाद जो सबसे पहली जो साइट आएगी उस पर ही हमें क्लिक कर देना है। यहाँ पर pf अकाउंट में लॉगिन करने के लिए हमारे सामने एक लॉगिन पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर हमें अपना uan number, उसके बाद पासवर्ड और नीचे कैप्चा लिख के हमें साइन इन कर लेना है। यहाँ पर मैं आपको साइन इन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर सारी डिटेल्स फिल करने के बाद हमें साइन इन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने एक अलर्ट का पेज ओपन होगा, इसे हमें क्लोज कर देना है। इसके बाद हमें सबसे पहले व्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और प्रोफाइल वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद हमारे सामने जो pf अकाउंट में हमारी जो प्रोफाइल है वो ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे, मेरी प्रोफाइल में किसी प्रकार का कोई प्रोफाइल photo अपडेटेड नहीं है। तो यहाँ पर मैं आपको अपना प्रोफाइल photo अपडेट करके दिखा देता हूँ। इसके लिए हमें सबसे पहले चेंज photo वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। इसके बाद हमें ब्राउज वाले ऑप्शन पर क्लिक करके कंप्यूटर में जो सेव photo है उसको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने एक photo सिलेक्ट कर ली है। इसके बाद हमें नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। उसके बाद हमें प्रीव्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा photo अपलोड हो गया है। इसके बाद हमें बस अपलोड फोटोग्राफ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमें ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यह कुछ टाइम लोडिंग में ले सकता है। दोस्तों, जैसा कि आप अब देख सकते हैं कि हमारा जो प्रोफाइल photo है वो अपडेट हो गया है। दोस्तों, कुछ आप भी इसी तरीके से अपने pf profile में अपना photo अपडेट कर सकते हैं। दोस्तों, pf की प्रोफाइल में photo अपडेट करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि pf का जो नॉमिनेशन प्रोसेस है उसको हम आगे प्रोसेस नहीं कर पाएंगे यदि हमने अपना प्रोफाइल photo अपडेट नहीं कर रखा तो। दोस्तों, कुछ इसी तरीके से आप भी अपना प्रोफाइल photo अपलोड कर सकते हैं। दोस्तों, pf से रिलेटेड कोई भी आपकी क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.